मोहित, अरे यह पौधा क्यों सूख गया? मैं तो रोज इसमें पानी देता हूँ। मीरा, भैया यहाँ कमरे में मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। ममता, यहाँ आओ सब लोग, देखो यह चिड़िया मर जाएगी, कैसे ठंड से कांप रही है। माँ, क्या हुआ? तुम सब क्यों परेशान हो रहे हो? मोहित, माँ देखो ना, मैंने कितने प्यार से पौधा लगाया था, सूख गया। मीरा, माँ वहां कमरे में कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। ममता, माँ इधर भी देखो, यह चिड़िया तो मर ही जाएगी। माँ, अरे मोहित, तुमने पौधा कमरे में क्यों रखा है? सूरज की किरणें उस तक नहीं पहुंच रही हैं, इसलिए यह सूख गया। और मीरा, कमरे की सारी खिड़कियां बंद हैं, इसलिए वहां अंधेरा है। ममता, माँ अब समझ में आया, परंतु चिड़िया क्यों चुपचाप बैठी है? माँ, यह चिड़िया भी गर्मी चाहती है, इसे बाहर लाओ, सूरज की रोशनी दिखाओ। सूरज की रोशनी सभी प्राणियों के लिए एक शक्ति है। मोहित, लेकिन माँ, सूर्य तो धरती से बहुत दूर है, फिर उसकी रोशनी हम तक कैसे पहुंचती है? माँ, सूर्य की रोशनी बहुत तेज गति से यात्रा करती हुई हम तक पहुंचती है। ममता, माँ, सूर्य की रोशनी को धरती पर पहुंचने में कितना समय लगता है? माँ, लगभग आठ मिनट। सूर्य की रोशनी है तो हम सब हैं। मीरा, यदि सूर्य रोशनी देना बंद कर दे तो क्या होगा? माँ, फिर तो हमारी धरती अंधकार में डूब जाएगी, समुद्र का पानी जम जाएगा, पेड़ पौधे मर जाएंगे और धरती पर जीवन समाप्त हो जाएगा। मोहित, ओहो, अब समझ में आ गया, यह सूरज हमारे लिए कितना जरूरी है।